दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि client ID, BO ID, DP ID और Demat id कैसे चेक करें। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम अपनी Client id चेक करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के मैसेज बॉक्स को ओपन कर लेना है और फिर सर्च के ऑप्शन में A N G O N E type करके सर्च करना है और फिर यहाँ कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यह डियर क्लाइंट के आगे ब्रैकेट में आपकी Client id दी हुई है। अगर किसी कारण से आपके मैसेजेस डिलीट हो गए हैं तो आप अपनी Client id को अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी पर भी चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी ओपन कर लेनी है। यहाँ सर्च में आपको angel one सर्च कर लेना है और फिर margin statement for the day और कॉन्ट्रैक्ट नोट नाम से किसी भी मेल में यहाँ अपनी Client id मिल जाएगी। या आप यहाँ your weekly performance overview के मेल को ओपन करोगे तो यहाँ ऊपर की तरफ आपको अपनी Client id मिल जाएगी। चलिए अब हम DP id और BO id को फाइंड करते हैं। अगर आपका angel one mobile app login है तो आपको यहाँ टॉप राइट कॉर्नर में अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ अकाउंट डिटेल्स पर क्लिक करना है और यहाँ बैंक एंड डीपी डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ आप अपनी DP id देख सकते हो। अगर आपका angel one मोबाइल लॉगिन नहीं है तो आप रजिस्टर्ड मेल आईडी ओपन कीजिए और सर्च में डीपी टाइप करके सर्च कीजिए। अब आपको डीपी बिल कम ट्रांजैक्शन के मेल को ओपन कर लेना है। यहाँ Client id के आगे ब्रैकेट में आपकी DP id और BO id दी हुई है। यहाँ पर आपको 16 डिजिट दिखेंगे, जिसके स्टार्टिंग के 8 डिजिट आपकी DP id है और लास्ट के 8 डिजिट आपकी BO ID है। और इन दोनों DP id और BO ID के कॉम्बिनेशन को Demat id बोलते हैं। इस पूरी 16 डिजिट की Demat id का यूज़ आईपीओ एप्लीकेशन और शेयर सेल करते टाइम सीडीएसएल टीपिन ऑथराइजेशन में किया जाता है। ऐसे और वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब द चैनल.